Class 11th के परीक्षार्थियों का जो आप सभी का मंथली एग्जाम अक्टूबर वाला आयोजन हो रहा है, तो उसमें आपकी फिजिक्स केमिस्ट्री का एग्जाम समाप्त हो चुका है। जो भी विद्यार्थी बायो अर्थात कि बायोलॉजी जीव विज्ञान सब्जेक्ट लिए है, तो आपके जीव विज्ञान का यहाँ पे question paper है, पूरा प्रश्न पत्र, जैसे मैंने आपको ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों का सॉल्यूशन कराया था एक ही क्लास में फिजिक्स और केमिस्ट्री का, वैसे ही मैं पूरा बायो का सॉल्यूशन करा रहा हूँ। अब आपको समझ में आ गया कि बिल्कुल ओरिजिनल question paper है, क्योंकि देखिए चूंकि ये क्वेश्चन बिहार बोर्ड सेट करके भेज रहा है, तो आप किसी भी स्कूल कॉलेज से स्टडी कर रहे हैं, आप अगर, अगर आप 11th के परीक्षार्थी हैं तो आपका एक ही पेपर से एग्जाम हो रहा है, ठीक है। तो चलिए आइए जल्दी से देख लेते हैं, पूरा पेपर का मैं सॉल्यूशन कराऊंगा, ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव में लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय सभी प्रश्नों का। तो यहाँ पे देखिए Class 11th के विद्यार्थियों का बायोलॉजी अर्थात कि जीव विज्ञान का प्रश्न पत्र इसी रूप में तैयार किया गया है। विषय कोड 119 है। कल इसका अर्थात कि 31 अक्टूबर के दिन आपका एग्जाम होगा द्वितीय पाली में। तो मैं इसको पीडीएफ के रूप में कन्वर्ट कर दिया हूं, क्योंकि कल आप लोगों ने देखा कि कल जो हम लोग प्रश्न की चर्चा कर रहे थे, मतलब कि जो फिजिक्स का और केमिस्ट्री का, तो उसमें काफी प्रश्न का क्वालिटी खराब था, तो अच्छा से दिखाई नहीं दे रहा था। बट अब आपको विश्वास हो गया, हूबहू ओरिजिनल question paper है, इसको मैं पीडीएफ के रूप में तैयार किया हूं ताकि आपको स्पष्ट रूप से दिखाई दे और हमें भी पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं हो। तो चलिए शुरू करते हैं, एक एक प्रश्न का आंसर याद करते चलिए। अगर आपको मालूम होगा तो अगर अभी आप क्लास देख रहे हैं तो कमेंट भी आप आंसर कर सकते हैं। पहला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है Class 11th के अक्टूबर वाले मासिक परीक्षा के बायो के पेपर में कि निम्न में से कौन पुष्प का भाग नहीं है। ये प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि कौन जो है इसमें से पुष्प का भाग नहीं है, ध्यान से देखेंगे। अब देख लीजिए यहाँ पे पुष्प के भाग के बारे में आप टेंथ में भी पढ़े होंगे, लेकिन 11th में थोड़ा सा उससे ऊपर हम लोग डीप में अध्ययन करते हैं। तो यहाँ पे देखिए कैलिक्स भी भाग है, बिल्कुल सही। कोरोलो भी भाग है तो बिल्कुल सही है कोरोला। पुमंग, जयांग सभी भाग है। पूछ रहा है कौन नहीं है सर, तो सिल्क अर्थात कि कॉटन है पुष्प का भाग नहीं है, इसलिए क्या हो जाएगा ऑप्शन डी। ये सभी ऑप्शन क्या है, गलत है, ध्यान से देखते चलिएगा। कह रहा है अगला प्रश्न, जयांग पुष्प का कौन सा भाग है? तो जयांग जो है पुष्प का नर मादा जनन अंग होता है, और एक और होता है पुमंग, तो पुमंग क्या होता है, नर जनन अंग, ठीक है। तो सही उत्तर ऑप्शन ए पे दिया गया है, मादा जनन अंग है जयांग और पुमंग। चलिए आगे बढ़ते हैं, हूबहू ओरिजिनल question paper है, मुझे कहने की आवश्यकता नहीं, आपने फिजिक्स केमिस्ट्री में देखा। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए तीसरा नंबर क्या पूछा गया है आपसे कि आलू किस कुल से संबंधित है, मतलब आलू के कुल का नाम आपको बताना है। तो आलू जो है सोलेनेसी कुल से ना है, कहां पे दिया गया है, ऑप्शन सी पे, तो यही सही उत्तर हो जाएगा। मैं पूरा प्रश्न का उत्तर जल्दी जल्दी आपको करा दे रहा हूं, क्योंकि यही प्रश्न आपका कल एग्जाम में आएगा बायोलॉजी के पेपर में, जिस तरह फिजिक्स केमिस्ट्री में आया था हूबहू ओरिजिनल question paper. बस आपको आंसर याद रखना है, तीसरा का है ऑप्शन सी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए क्या पूछा है, चार नंबर। अब यहाँ पे क्या है कि पीडीएफ के रूप में मैं इसलिए कन्वर्ट किया यहाँ पे मुझे भी पढ़ने में दिक्कत नहीं हो रहा और आपको भी स्पष्ट दिखाई दे रहा होगा।
चौथा नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि आम तथा नारियल निम्न में से किसका एक उदाहरण है? आम और नारियल जो है किसका उदाहरण है? तो ऑस्टिल फल है, बिल्कुल सही, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा आपके चार नंबर प्रश्न का। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिएगा ध्यान से। पांच नंबर प्रश्न आपसे क्या कह रहा है? पांच नंबर प्रश्न यहाँ पे पूछा गया है कि तंतुक मूल निम्न में से किस पौधा में पाया जाता है? इसमें से किसमें जो है तंतुक मूल पाया जाता है? तो गेहूं, धान, इन सभी में। ऑप्शन क्या है? गेहूं का पौधा है, तो ऑप्शन ए, ठीक है, जो फाइबर रूट हम लोग पढ़ते हैं वही प्रश्न पूछा गया, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा पांच नंबर प्रश्न का। ये छठा नंबर प्रश्न देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहे तना का मुख्य कार्य क्या है? तना का जो है इसमें से मुख्य कार्य क्या है? तो शाखाओं को फैलाना भी तना का कार्य होता है, पानी, खनिज, लवण तथा प्रकाश संश्लेषी पदार्थों का संवहन करना, इसलिए ऑप्शन सी पे ए और बी दोनों तैयार किया गया है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। फिर कह रहा है कि सरल ऊतक का, दो तरह के ऊतक हम लोग पढ़ते हैं, सरल ऊतक और जटिल ऊतक। यहाँ पे पूछा है सरल ऊतक का उदाहरण कौन है, तो ऑप्शन पे देखेंगे तो पैरेकाइमा जो है ये सरल ऊतक का उदाहरण, वहीं पर जाइलम, फ्लोएम सभी क्या है जटिल ऊतक के उदाहरण है। तो सात का आपका ऑप्शन ए सही उत्तर याद रखिएगा। आठ नंबर प्रश्न आपसे पूछा है बिहार बोर्ड की केंद्रक निम्न में से किसमें अनुपस्थित रहता है? मतलब इसमें किसमें जो है केंद्रक नहीं पाया जाता है? तो वयस्क चालनी नलिकाओं में केंद्रक नहीं पाया जाता है, अनुपस्थित रहता है, तो ऑप्शन सी अनुपस्थित मतलब क्या है, नहीं पाया जाता है, तो ऑप्शन सी आपका आठ नंबर प्रश्न का सही उत्तर है। नौ नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि पौधों में फ्लोएम क्या कार्य करता है? ये तो आप टेंथ से रटते आ रहे हैं, तो ये आपके भोजन का वहन करता है, और जो आपका फ्लोएम क्या करता है, भोजन का वहन, और जाइलम जो होता है वो जल का वहन करता है। तो यहाँ पे देखिएगा थोड़ा सा ऑप्शन में यहाँ पे मिस्टेक है, यहाँ पे ऑप्शन बी पे था कि आप जाएंगे एग्जाम में ओरिजिनल question paper में, तो ऑप्शन बी में है कि आपका भोजन का वहन करता है, ठीक है, तो भोजन का वहन करता है, याद रखेंगे। ऐसे आप जानते हैं फ्लोएम क्या करता है, भोजन का वहन, और जाइलम रहता तो जल का चालन, यहाँ पे था भोजन का चालन, तो यही सही उत्तर है ऑप्शन बी। यहाँ पे थोड़ा सा लिखने में कुछ मिस्टेक हुआ है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, दस नंबर प्रश्न समझ चुके हैं ना। नौ का सही उत्तर क्या होगा, ऑप्शन बी, क्योंकि आप जानते हैं फ्लोएम जो है मतलब कि भोजन का वहन करता है, भोजन का चालन करता है, और जाइलम का कार्य है जल का वहन करना। चलिए दस नंबर प्रश्न करें, सुबेरिन नामक कार्बनिक पदार्थ कहाँ जमा रहता है? सुबेरिन नामक कार्बनिक पदार्थ इसमें से कहाँ जमा रहता है? तो दृढ़ ऊतक में, याद रखेंगे ऑप्शन सी। गैसों का विनिमय निम्न में से किसके द्वारा होता है? ये भी टेंथ में भी से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं कि स्टोमेटा अर्थात कि रंध्र के द्वारा गैसों का विनिमय मतलब कि आदान प्रदान होता है, तो ग्यारह का ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, पूरा मैं सॉल्यूशन करा दे रहा हूं, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों। यहां पर देखिए अगला प्रश्न कह निम्नलिखित में से कौन असमतापी प्राणी है? इसमें से कौन जो है असमतापी प्राणी है ये पूछा गया है। तो मेढक है, तो देखते देखते आप कहेंगे सर ऑप्शन ए सही उत्तर है।
अगला प्रश्न कर रहा है कि भारतीय मेढक का सामान्य नाम बतलाना है, ठीक है। पहले देखिए आलू किस जाति का पौधा है, अब यहाँ पे भारतीय मेढक का सामान्य नाम आपसे पूछ रहा है तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? राणा टिग्रिना होता है, राणा टिग्रिना, तो ऑप्शन ए पे दिया गया है तो यही सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए चौदह नंबर क्या पूछा है कि त्वचीय श्वसन किसमें पाया जाता है? तो त्वचा से श्वसन कौन करता है? मेढक करता है, त्वचा से भी, फेफड़ा से भी, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। कह रहा है बाह्य निषेचन होता है, बाह्य निषेचन इसमें से किसमें होता है ये पूछ रहा है, तो मेढक में होता है, ठीक है, बिल्कुल सही, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। देखिए तिलचट्टा में होगा नहीं, केचुआ में होगा नहीं, तो मेढक में। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न कह रहे आपसे कि निम्न में से कौन जटिल ऊतक का एक उदाहरण है? तो अभी मैं बताया कि जाइलम, फ्लोएम में सभी जो है जटिल ऊतक के उदाहरण है, तो देखिए जाइलम दिया गया है तो ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। ऊपर सरल ऊतक पूछा था, यहाँ पे जटिल ऊतक आपसे पूछ लिया। सत्रह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि यहाँ पे एक बीजपत्री जो होता है मोनोकॉटिलिडन्स में बीजपत्र की संख्या कितनी होती है? तो एक बीजपत्री, मोनो का अर्थ ही होता है एक, ठीक है, दो बीजपत्री में दो, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा सत्रह नंबर प्रश्न का। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न देखिएगा अठारह नंबर क्या कह रहा है कि सेंट्रोमियर का क्या कार्य है। अच्छा देखिए आप मैं पूरा तीस में तीस का सॉल्यूशन करा रहा हूं, जिस भी पांच प्रश्न पे आपको डाउट हो तो आप एग्जाम में छोड़ सकते हैं, क्योंकि हूबहू यही question paper आएगा। तो आपको क्या करना है कि कोई पच्चीस ही बनाना है, तीस में तीस बनाने की आपको गलती नहीं करना है, क्योंकि पूरा बनाएंगे तभी आपको पच्चीस अंक ही मिलेगा। कर सेंट्रोमियर का क्या कार्य है आपसे ये प्रश्न पूछा गया अठारह नंबर पर, तो डीएनए का प्रतिलिपिकरण करता है, तो ऑप्शन बी सही उत्तर है। जंतु कोशिका के सबसे बाहरी घेरा को क्या कहते हैं, ये भी आप पहले से पढ़ते आ रहे हैं, टेंथ में भी इसके बारे में आप पढ़े होंगे, जब जंतु कोशिका, पादप कोशिका, वहां पे भी हम लोग स्टडी करते हैं। तो उन्नीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? कोशिका झिल्ली, सबसे बाहरी घेरा कोशिका झिल्ली। चलिए आगे बढ़े, उन्नीस का आपका ऑप्शन बी सही उत्तर है। बीस नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि जीन किससे बने होते हैं, तो डीएनए का खंड है जीन, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा आपके बीस नंबर प्रश्न का। चलिए आगे बढ़ते हैं, इक्कीस नंबर प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न आपसे पूछा है इक्कीस पर कि निम्नलिखित में से कोशिकाओं में किसे आत्मघाती थैली मतलब सुसाइड बैग किसे कहा जाता है, ये प्रश्न पूछा है, तो लाइसोसोम को, बिल्कुल सही, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। सुसाइड थैली, सुसाइड बैग, आत्महत्या, आत्मघाती थैली जो है आत्महत्या की थैली, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा इक्कीस का। बाईस नंबर प्रश्न करें कि राइबोसोम कितने प्रकार के होते हैं, अगर आपको मालूम होगा तो जरूर बताइएगा। ऐसे राइबोसोम दो प्रकार के होते हैं, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, बाईस का ऑप्शन बी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न तेईस नंबर कह माइटोकॉन्ड्रिया का प्रमुख कार्य क्या है? सूत्र कणिका, माइटोकॉन्ड्रिया का हिंदी दिया है, माइटोकॉन्ड्रिया का प्रमुख कार्य आपसे पूछा गया तो वायुवीय श्वसन में भाग लेना, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। लवक कितने प्रकार के होते हैं? प्लास्टिड अर्थात कि लवक जो है कितने प्रकार के होते हैं ये आपसे पूछा गया, तो तीन प्रकार के ना, बिल्कुल सही, ऑप्शन सी चौबीस का आपका सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न पच्चीस नंबर कह रहा है प्रश्न आपसे, केंद्रक द्रव्य कहाँ पाया जाता है? केंद्रक में। केंद्रक द्रव्य कहाँ पाया जाता है? केंद्रक में पाया जाता है, तो ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। कह निम्न में से कौन सा सही है? चार मतलब कि कथन दिया है, कर इसमें से चारों कथन को पढ़िए, इसमें से कौन आपको सही लग रहा है। तो देखिए यहाँ पे तो बुक का प्रश्न है, प्रोकैरियोटिक की झिल्ली के अवतरित अंग नहीं मिलते हैं, ठीक है, तो ये बुक का प्रश्न है, तो इसका सही उत्तर सीधे क्या कर देंगे, ऑप्शन सी। ऐसे पढ़ के आप देख सकते हैं, बाकी तीन गलत है, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं सत्ताईस नंबर प्रश्न, फिर पूछ रहा है गेहूं का वनस्पतिक नाम, ठीक है, गेहूं का वनस्पतिक नाम आपको बताना है, तो ट्रिटिकम एस्टिवम होता है, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, ट्रिटिकम एस्टिवम। चलिए आगे बढ़ते हैं, सत्ताईस का ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है बिल्कुल। अट्ठाईस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है आपसे, यहां पे देखिएगा ध्यान से, कह रहा है आपसे कि नई कोशिका का निर्माण कैसे होता है। नई कोशिका का निर्माण कैसे होता है प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, तो पूर्व स्थित कोशिकाओं से होता है, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा 28 नंबर प्रश्न का। उनतीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन एरोमेटिक एमिनो अम्ल का उदाहरण है। एरोमेटिक एमिनो अम्ल का इसमें से उदाहरण कौन है आपसे पूछा गया है, तो यहां पे देखेंगे तो टायरोसिन है, फिलेनिल एलिनिन है, ट्रिप्टोफान है, तो बिल्कुल सही ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा इनमें से सभी, क्योंकि अमीनो अम्ल पूछा था। काफी शानदार। आगे बढ़ते हैं, तीस नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। तीस नंबर प्रश्न है यहाँ पे कि अमीनो अम्ल कितने प्रकार के होते हैं, तो ये भी काफी आसान प्रश्न है, बीस प्रकार के होते हैं, ऑप्शन बी तीस का सही उत्तर हो जाएगा। इस तरह मैं पूरा आपको तीस में तीस का सही उत्तर बता दिया बायोलॉजी में, कोई पच्चीस आपको बना लेना है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव का काम खत्म। अब चलिए मैं सब्जेक्टिव प्रश्न का पूरा उत्तर आपको लिखा दे रहा हूं कि कितना लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछा गया है। तो यहाँ पे ध्यान से देख लीजिएगा, सब्जेक्टिव का पूरा बायो का यहाँ पे उत्तर है। तो लघु उत्तरीय प्रश्न जैसे फिजिक्स में हम लोगों ने देखा वैसे ही इसमें भी दस तक पूछा गया है। किन्हीं पांच प्रश्न का उत्तर आपको लिखना है, तो मैं पांच का उत्तर आपके लिए तैयार कर दिया हूं। पूरा पेपर का सॉल्यूशन मैं इसी एक ही क्लास में आपको देने का प्रयास कर रहा हूं। दो नंबर प्रश्न पे पहला मैं छोड़ दिया हूं, दूसरे पे पूछा था कि क्योंकि देखिए दस प्रश्न है, कोई अपने को पांच ही लिखना है, कि ग्राम धनात्मक और ग्राम ऋणात्मक जो जीवाणु के बारे में हम लोग पढ़ते हैं वही पूछा था, तो हमने उसके बारे में लिख दिया। ये तो आप समझ रहे हैं जंतु कोशिका और पादप कोशिका में अंतर है, तो यहाँ पे पूरा अंतर लिख दिया गया, यहां से देख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न पूछा गया था कि कोशिका झिल्ली का तरल कृमिक नमूना क्या है, तो यहाँ पे पूरा इसके बारे में जानकारी है। फिर अगला अगला प्रश्न था कि ऊतक के बारे में कि स्क्लेरेन्काइमा ऊतक की विशेषता को लिखिए, तो उसका विशेषता यहाँ पे लिख दिया है। तना का कार्य को लिखे तो तना का कार्य यहाँ पे तैयार कर दिया गया। देखिए कितना प्रश्न लिखना था, पांच, तो यहाँ पे एक दो तीन चार और पांच का उत्तर आपका पूरा कंप्लीट है, ठीक है। दीर्घोत्तरीय प्रश्न की हम लोग बात करें तो दीर्घोत्तरीय प्रश्न यहाँ पे देखिए पूछा गया था इसमें ग्यारह से पंद्रह तक और तीन प्रश्न का उत्तर लिखना था, ठीक है। पहला प्रश्न है कि गोद किसे कहते हैं, क्या फेविकॉल इससे अलग होता है, ये भी सब देखिए एनसीईआरटी बुक से प्रश्न आ रहा है, तो उसके बारे में यहाँ पे कोशिका जीवन की मूल इकाई है, संक्षेप में बताइए, तो यहाँ पे बता दिया गया है।
अगला प्रश्न था कि एक प्रारूपी एंजियोस्पर्म पुष्प के भाग का वर्णन कीजिए, तो पूरा यहाँ पे वर्णन कर दिया गया। तो इस तरह पूरा ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों का उत्तर कंप्लीट हो गया। बायो का कल जिनका भी एग्जाम है तो आपको बायोलॉजी का तैयारी करके जाना है। मैं सिखा दे रहा हूं कि इजीली अपने मोबाइल फोन से पूरा पीडीएफ आप कैसे डाउनलोड करेंगे, तो ध्यान से समझ लीजिएगा। इसके लिए बायोलॉजी का पूरा सॉल्यूशन आपको डाउनलोड करने के लिए आपको अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन करना है और गूगल सर्च बॉक्स में आइए और इस चैनल का नाम स्पेलिंग बिल्कुल सही से लिख कर टाइप करके सर्च कीजिएगा इस तरह A r carrier point. यहाँ पे देखिए A R carrier point dot com website आप में सबसे ऊपर आ जाएगा। सिंपल से आपको इस वेबसाइट पे क्लिक करना है। आपके सामने इस तरह वेबसाइट ओपन हो जाएगा। नीचे की तरफ बढ़ते आइएगा और पहुंच जाइएगा क्लास इलेवेंथ के कैटेगरी में, ठीक है। यहाँ पे देखिए सबसे नीचे मिल जाएगा क्लास इलेवेंथ और इसमें सबसे ऊपर है कि क्लास इलेवेंथ के अक्टूबर वाले मासिक परीक्षा का ऑल सब्जेक्ट का question paper. सिंपल सा आपको इसी पे क्लिक कर देना है, जहां पे भी लिखा गया होगा ऑल सब्जेक्ट question paper, इस पे आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए अक्टूबर एग्जाम के बारे में सभी विषय का प्रश्न पत्र यहां से आप देख सकते हैं। जैसा कि आपका मतलब देखा कि फिजिक्स, जैसे आपने देखा कि फिजिक्स केमिस्ट्री, इसी तरह यहाँ से हिंदी इंग्लिश सभी आप देख कर जाएंगे। साइंस की हम लोग बात कर रहे हैं तो सबसे ऊपर साइंस का यहाँ पे बायो है, यहाँ पे क्लिक here बना है, ठीक है। बायो के सामने सिंपल सा आपने को इस क्लिक here पे क्लिक करना है। जैसे मैंने आपके सामने क्लिक किया, देखिए यहाँ पे। अब यहाँ पे क्लिक करके जैसे मैंने आपके सामने बायो पे क्लिक किया, नीचे की तरफ बढ़िएगा तो यहाँ पे पढ़ लीजिएगा कि हाँ जीव विज्ञान का ही आपके सामने ओपन हुआ है। नीचे की तरफ बढ़िएगा तो पूरा यहाँ पे जीव विज्ञान का एग्जाम कब है पूरा जानकारी है। यहाँ पे 30 में 30 का सही उत्तर है, कोई 25 आपको बनाना है, ठीक है। 30 में 30 का सही उत्तर है। यहाँ पे नीचे की तरफ थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे सब्जेक्टिव का पीडीएफ अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं, जो मैं दिखा रहा था, तो यहाँ पे सब्जेक्टिव क्वेश्चन का पीडीएफ यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। या प्रतिदिन जैसे आप यहीं से देख देख कर भी लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे पूरा उत्तर है, तो यहां से देख देख कर भी आप लिख सकते हैं। क्लास इलेवेंथ के बायो का अक्टूबर वाले मासिक परीक्षा के पूरे प्रश्न पत्र का सॉल्यूशन मैं इस क्लास में करा दिया हूं। यहां से देखकर और बाकी पीडीएफ वगैरह डाउनलोड कर रहे हैं तो A R career point dot com website से आकर डाउनलोड कर लीजिए। और किस किस विषय का आप question paper चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।